आप सब का सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल दा बाइकेंड कार्ड शोव में आज हम बात करने जा रहे हैं किया सौनेट के बारे में और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए तो भी ना उत गवाए चलिए वीडियो शुरू करते हैं किया सौनेट की जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है यह तो ही बात इसके वेरियंट्स और कलर की अब हम बात करते हैं इसके टेकनिकल स्पेसिफिकेशन की तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसके इंजन की इसके अंदर आपको 3 इंजन अप्शन मिलते हैं जो कि यह 1.2 लीटर पैटोल इंजन, 1.5 लीटर डीजल इंजन और 1 लीटर टर्बो पैटोल इंजन जो 1.2 लिटर पैटोल एंजन है जो मेक्स पावरी एंजन जनरेट करता वो है 83 PS और मेक्समुम टॉक जो जनरेट करता वो है 115 Nm ट्रांस्मिशन की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 5 स्पीड मैनुल ट्रांस्मिशन मिलेगा वहीं अगर हम बात करें 1.5 लिटर डीजल एंजन की जो मेक्स पावरी एंजन जनरेट करता वो है 115 PS और मेक्समुम टॉक जो प्रोडूस करता वो है 250 Nm ट्रांस्मिशन की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 6 स्पीड मैनुल ट्रांस्मिशन एंड 6 स्पीड आटोमेटिक ट्रांस्मिशन मिलेगा वहीं अगर हम बात करें 1 लीटर टर्बो पेटल एंजन की जो मेक्स पावरी एंजन जनरेट करेगा वो है 120 PS और मेक्समुम टॉक जो जनरेट करेगा वो है 172 Nm ट्रांस्मिशन की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 6 स्पीड IMT एंड 7 स्पीड DCT आटोमेटिक मिलेगा ये तो ही बात इसके इंजन की अब हम बात करते हैं इसके सस्पेंशन की फ्रंट में इसके अंदर आपको MagPerson shirts मिलेंगे और रेर में आपको torsion भी मिलेंगे brakes के अगर हम बात करें तो फ्रंट में आपको disc और रेर में आपको drum brake मिलेंगे tires के अगर हम बात करें तो उसका जो tire size वो वेरी करता है variant to variant अगर आप इसका base variant HTE लेते हैं तो उसके अंदर आपको 195 by 65 R15 के steel wheels मिलेंगे वहीं अगर आप उसके mid variant और top variant लेते हैं तो उसके अंदर आपको 215 by 60 R16 के wheels मिलेंगे ये तो ही बात इसके technical specification की अब हम बात करते हैं इसके variants की कि वो क्या feature offer करते हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसके base variant की जो कि ये HTE variant HTE variant आपको 1.2 liter petrol engine and 1.5 liter diesel engine के साथ मिलता है दोनों engine के साथ आपको manual transmission मिलेगा HTE variant की जो starting price वो है 6,71,000 रूपीज आईए जानते हैं कि Kia Sonnet का base variant आपको क्या feature offer करता है तो इसके अंदर आपको dual front airbag, ABS with EBD, rear parking sensor, Kia signature tiger nose grill, muscular front and rear skate plate 15 inch steel wheels मिलेंगे, all black interior मिलेगा, electrically power steering मिलेगा, manual air conditioning, electrically adjustable outside mirror मिलेंगे rear AC vent and front adjustable headrest जैसे features मिलेंगे अब हम बात करते हैं इसके अगले variant की जो कि ये HTK variant HTK variant आपको 1.2 liter petrol engine and 1.5 liter diesel engine के साथ मिलेगा दोनोई engine के साथ आपको manual transmission मिलेगा HTK variant की जो starting price हो है 7,59,000 रूपीज आईए जानते हैं कि HTK variant आपको क्या additional feature offer करेगा as compared to HTE variant तो सबसे बिल अगर हम बात करें उसके exterior से तो इसके अंदर आपको 16 inch के metallic silver wheels मिलेंगे all black interior मिलेगा driver seat height adjust मिलेगा power window, follow me home headlamps 2 din को audio system मिलेगा with 4 speakers and steering mounted आपको audio controls मिलेंगे यह तो ही बात HTK variant की अब हम बात करते हैं इसके अगले variant की जो कि है HTK plus variant HTK plus variant आपको 1.2 liter petrol engine 1 liter turbo petrol engine and 1.5 liter diesel engine के साथ मिलेगा यही एक मात variant है जिसके अंदर आपको automatic transmission का option मिलेगा HTK plus variant की जो starting price हो है 8,45,000 रूपीज आईए जानते हैं कि HTK plus variant आपको क्या additional feature offer करेगा as compared to HTK variant तो features के अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको projected fog lamps मिलेंगे auto headlamp floating type roof rails outside mirror पे आपको LED turn signal मिलेगे chrome front grill मिलेगी fully automatic air conditioning electrically folding outside mirror rear defogger and 8 inch की touch screen infotainment system मिलेगा जो Android Auto और Apple CarPlay को support करेगा rear view camera अगर आप 1 liter turbo petrol engine with 7 speed DCT के साथ लेते तो इसके अंदर आपको multi drive mode मिलेंगे and traction control मिलेगा ये तो हुई बात इसके variant HTK plus की अब हम बात करते हैं उसके अगले variant की जो कि ये HTX variant HTX variant आपको 1 liter turbo petrol engine and 1.5 liter diesel engine के साथ मिलेगा HTX variant की जो starting price वो है 9,99,000 रूपीज आईए जानते हैं कि HTX variant आपको क्या additional feature offer करेगा as compared to HTK plus तो इसके अंदर आपको crown gel LED headlamps मिलेंगे LED projected DRLs मिलेंगे electrically sunroof मिलेगा beige and black आपको interior मिलेगा leather wrap आपको steering wheel मिलेगा push button start stop cruise control rear center armrest and rear seat adjustable address मिलेगे audio system वही same मिलेगा जो आपको HTK plus variant के अंदर मिल रहा था अब हम बात करते हैं इसके अगले variant की जो कि ये HTX plus variant HTX plus variant के अंदर आपको 1.0L turbo battle engine and 1.5L diesel engine मिलेगा इसके साथ साथ इसके अंदर आपको dual tone color का भी option मिलेगा HTX plus variant की जो starting price हो है 11,65,000 रूपीज आईए जानते हैं कि HTX plus variant आपको क्या additional feature offer करेगा as compared to HTX variant तो इसके अंदर आपको tear pressure monitor, beige and black interior LED sound mode light leather wrap आपको 2 trims मिलेगी rear washer and wiper 10.25 इंच की HD touch screen infotainment system मिलेगा जो इंडोर आटो और एपल carplay को support करेगा बोश के premium 7 speaker audio system मिलेगा, ventilated front seat मिलेगी, smart pure air purifier जैसे features मिलेगे ये थो ही बात इसके variant HTX plus की अब हम बात करते इसके अगले variant की जो की ये GTX plus variant GTX plus variant आपको 1 liter turbo petrol engine and 1.5 liter diesel engine की साथ मिलेगा इसके अंदर आपको automatic transmission का भी option मिलेगा GTX plus variant की जो starting price है 11,99,000 रूपीज आईए जानते हैं कि GTX plus variant आपको क्या feature offer करता है तो इसके अंदर आपको 6 airbag, brake assist, front and rear parking sensor, tire pressure monitor, electrically sunroof, all black interior मिलेगा, LED sound mode light, cruise control and dual tone color का भी option मिलेगा ये तो ही बात इसके variants की कि वो क्या feature offer करते हैं अब हम बात करते हैं वडिक की कि आपको कौन से variant को buy करना चाहिए हमारी राय से आपको HTK plus variant को buy करना चाहिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like करिएगा, share करिएगा और चैनल को subscribe करना मत भूलिए जय हिंद